दिनांक नौ दिसंबर 2020, वर्ग षष्ठ, विषय संस्कृत, पाठ का नाम पाठ नौ, पाठ का नाम कर्नाटक प्रदेश है की पढ़ाई होने जा रही है। आप लोग पेज नंबर उनासी और अस्सी किताब को निकालिए, उसमें लिखा हुआ है पाठ का नाम में कर्नाटक प्रदेश पत्रलेखनम। किताब को आप पढ़िए, संस्कृत कड़ा विषय नहीं है, आसान है। इसको दो तीन बार किताब का रीडिंग दीजिए। आप पढ़ाई होने जा रही है संस्कृत। इसका उद्देश्य है कर्नाटक प्रदेश की जानकारी बच्चों को दिखाना, दिलाना, बच्चों को दिलाना कर्नाटक प्रदेश क्या है, कर्नाटक प्रदेश जो राज्य है वह वहाँ की क्या उपलब्धि है, इसके बारे में आपको सही सही जानकारी हम देने जा रहे हैं। आप किताब निकालिए, किताब को देखिए। तो हम पढ़ाई शुरू कर देते हैं। जैसा कि बच्चों आपको मालूम होगा कि हमारा देश भारत है, हम लोग भारत देश में रहते हैं। कर्नाटक एक राज्य है जो कि आपको यह राज्य, इसी राज्य के बारे में आपको जानकारी प्राप्त करना है। यह पत्र लेखन के माध्यम से आपको समझाया जा रहा है। एक बच्चा है प्रणव, अपने प्रिय मित्र प्रणव जो है अपने मित्र के पास पत्र भेज रहा है और उस पत्र में कर्नाटक प्रदेश की जो उपलब्धि है, जो कि जो जो वर्णन है, जानकारी है, कर्नाटक प्रदेश की प्रकृति छटा, वहाँ की औद्योगिक वातावरण और वहाँ जो भी है शिक्षा का, शिक्षा व्यवस्था, महाविद्यालय, नदी जैसे हुआ, वहाँ की नदियाँ के बारे में प्रकृति की सभी जानकारी यह प्रणव प्रणव को दे रहे हैं। सुनिए।
प्रेमित प्रणव सप्रेम नमस्ते। अत्र कुशलं तथा तत्रास्तु। अधुना अहं जनकेन सह देहल्याः बहिः कर्नाटक प्रदेशे अस्मि। अयं प्रदेशः भारतस्य दक्षिणे भूभागे भूभागे स्थितः अस्ति। पुरा यस्य प्रदेशस्य नाम कुन्तलः आसीत्। अस्य प्रदेशस्य राजधानी बङ्गलूरु बङ्गलूरः अस्ति। जनानां प्रमुखा भाषा कन्नडभाषा अस्ति। अस्य प्रदेशस्य पश्चिमदिशायाम् अरबसागरः वर्तते। मुल्लयन मुल्लयगिरिपर्वतः प्रदेश सर्वोत्तम उच्चतम स्थलम् अस्ति। कावेरी, तुंगभद्रा, कृष्णा, मलयप्रभा, शरावती इत्यादि नद्यः अस्मिन् प्रदेशे वहन्ति। हाँ बच्चों, आप इसका हिंदी सुनिए। प्रिय मित्र कहता है, प्रणव नमस्ते मित्र, मैं कुशल से हूँ, आप भी कुशल से होंगे। मैं अहम जनकेन सह अपने पिता के साथ दिल्ली वही कर्नाटक प्रदेश अस्मि, दिल्ली से कर्नाटक जाना जा रहा हूँ, कर्नाटक में हूँ। यह प्रदेश भारत के दक्षिण भूभाग में स्थित है। कर्नाटक की भी की जो है चौहद बता रहा है प्रणव कि कर्नाटक जो है भारत के दक्षिणी भाग में है। इसका पूरा नाम, प्राचीन नाम इसका था कुंतल। इस प्रदेश की राजधानी बंग, बंगलुरु है, जिसको कि बंगलुरु कहते हैं। कर्नाटक की राजधानी बंगलुरु है। लोग वहाँ के अनेक भाषा बोलते हैं, जिसमें कि कन्नड़ भाषा, कर्नाटक की कन्नड़ भाषा प्रमुख है। इस प्रदेश के पश्चिम दिशा में अरब सागर बहती है और मुल्लय नगरी प्रदेश और मुल्ल नयगिरी पर्वत प्रदेश में का सबसे ऊंचा स्थल है। मूल नगरी मूल्य नगरी जो ये कर्नाटक प्रदेश है, इसका सबसे ऊंचा पर्वत जो है मूल नगरी मूल्यगिरी पर्वत जो है सबसे ऊंचा पर्वत है, ऊंचा स्थल है। उसका नाम है मूल्यगिरी पर्वत। तो वहाँ की नदियाँ बहती है तुंगभद्रा, कृष्णा, मलयप्रभा, शरावती इत्यादि वहाँ नदियाँ बहती है।
इस अस्मिन् प्रदेशे शिक्षाया व्यवस्था उत्तमा अस्ति। अत्र अनेके विद्यालयाः महाविद्यालयाः विश्वविद्यालयाः च सन्ति। इदं ज्ञात्वा त्वं प्रसन्ना भविष्यसि यत् अस्मिन् प्रान्ते भारतस्य सार्वजनिकक्षेत्रे क्षेत्रस्य अनेकानि उद्योगानि विज्ञानस्य प्रौद्योगिकी अनुसन्धानं च अनेकानि केन्द्राणि स्थापितानि सन्ति। बच्चों, कर्नाटक प्रदेश की एक तो बारे प्रकृति छटा के बारे में जान गए, वहाँ के पर्वत के बारे में जाने, वहाँ के नदियाँ के बारे में जाने कि वहाँ की नदी तुंगभद्रा, कृष्णा, मलयप्रभा, शरावती वहाँ की प्रमुख नदी है। ये सब आप लोग समझ गए। आप वहाँ की शिक्षा व्यवस्था के बारे में आप समझिए कि कर्नाटक प्रदेश की शिक्षा व्यवस्था जो है बहुत उत्तम है, बहुत अच्छा है। वहाँ अनेक विद्यालय है, महाविद्यालय है, विश्वविद्यालय है। यह जानकर आपको बहुत खुश होंगे। प्रणव कह रहा है कि इस समय भारत के सार्वजनिक क्षेत्र का अनेक उद्योग धंधे वहाँ जो है विज्ञान प्रौद्योगिकी अनुसंधान अनेक केंद्र जो है कर्नाटक की राजधानी बंगलोर में स्थापित है। प्रणव जो है अपने मित्र को समझा रहा है। तो आप लोग इसका हिंदी समझ गए बच्चों। अब अब तीसरा स्टेंजा में आइए, तीसरा पैराग्राफ। एवि कर्ण राजधानी बंगलोर भारत सिलिकॉन वेलौ इति कथ्यते। कर्नाटक जैव प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी, खाद्य प्रौद्योगिकी इत्यादिषु क्षेत्रेषु अग्रणी अस्ति। इस कारण कहता है बच्चों, इसका हिंदी हुआ कि बंगलोर जो है भारत का सिलिकॉन वैली, सिलिकॉन जो है वैली का उत्पादन कहा जाता है। और कर्नाटक जैव प्रौद्योगिकी, सूचना प्रौद्योगिकी, खाद्य प्रौद्योगिकी आदि क्षेत्रों में यह इसका स्थान प्रथम है। कर्नाटक भरतनाट्यम इति नृत्यस्य प्रसिद्धः केन्द्रमस्ति। अस्य प्रदेशस्य कर्नाटक सङ्गीतं जनानां मध्ये अति लोकप्रियम् अस्ति। जनानां लोकप्रिया क्रीडा अस्ति क्रीडा क्रिकेट् क्रीडा च अस्ति। साहित्य, संगीत, कला, ज्ञान, विज्ञान इत्यादिषु सर्वेषु क्षेत्रेषु कर्नाटकप्रदेशे अग्रणी अस्ति। अस्य प्रदेशस्य प्रमुखानि पर्वाणि नाडे हब्बा, उगदि, मकर संक्रांति, गणेश चतुर्थी, नागपंचमी, बसव जयंती, दीपावली इत्यादीनि सन्ति।
अब कहता है बच्चों कि कर्नाटक जो है में अनेक प्रकार का नृत्य, नृत्य मने नाच विख्यात है, जिसमें कि भरतनाट्यम नृत्य जो है कर्नाटक का प्रसिद्ध नृत्य है, नृत्य केंद्र है, नृत्य केंद्र है, नृत्य केंद्र, नृत्य मने समझ गए आप लोग, नाच, नृत्य मने नाचना। इस प्रदेश, इस प्रदेश में का कर्नाटक जो है संगीत के लिए लोग बहुत लोकप्रिय है। कर्नाटक संगीत के लिए बहुत लोकप्रिय। देखिए लड़की एक है जो डांस कर रही है, किताब को देखिए, नृत्य कर रही है। जनानाम लोग जो है क्रीड़ा एसटी हॉकी, वहाँ का प्रमुख खेल जो है क्रिकेट है, हॉकी है। साहित्य, संगीत, कला, ज्ञान, विज्ञान में भी कर्नाटक प्रदेश का स्थान प्रथम है। साहित्य कला में भी, साहित्य, ज्ञान, विज्ञान आदि में भी जो है कर्नाटक का स्थान प्रमुख है, जो कि बंगलोर उसकी राजधानी है। आप लोग जानते होंगे बच्चों कि कर्नाटक की राजधानी जो बंगलोर है, हवाई जहाज़ का कारखाना कहाँ है? बंगलोर में है। प्रौद्योगिकी संस्थान, खाद्य प्रौद्योगिकी संस्थान, सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान, ये सभी जो है बंगलोर में स्थित है। और इसके साथ साथ बच्चों वहाँ अनेक प्रकार का पर्व हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है, जिसमें कि मकर संक्रांति का नाम सुने होंगे। मकर संक्रांति, गणेश चतुर्थी, नाग पंचमी, बसंत बसव जयंती, दीपावली इत्यादि पर्व बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। आप लोगों को बच्चों कर्नाटक प्रदेश के बारे में हम जो पढ़ा रहे हैं, इसको आप जितना पढ़ा रहे हैं इसका हिंदी, संस्कृत का हिंदी आपको हम वर्ग जब चालू होगा तो हम उसमें सबको लिखने कहेंगे। आप ध्यान दीजिए, ध्यान पढ़ाई पर दीजिए कि हम क्या बोल रहे हैं, और उसी को आप उतार करके लाइएगा, हम जांचेंगे, हम जांच करेंगे, जरूर जांच करेंगे। <clears throat> अस्मिन् प्रदेशे अनेकानि दर्शनीयानि पर्यटनानि स्थानानि अपि सन्ति। तेषु स्थलेषु मैसूरस्तु महाराजा पैरस कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यानं जोगप्रपात मुरुदेश्वर सागरे तटे स्थितं मुरुदेश्वर शिवमन्दिरं शृंगेरी स्थितं शारदाम्बा मंदिरं प्रमुखानि सन्ति। आप इसके पहले के, के वहाँ अनेक प्रकार का पर्व मनाया जाता है। मकर संक्रांति, गणेश चतुर्थी, नाग पंचमी आप लोग सुने थे। अब ये हमारे कहा जाता है कि कर्नाटक प्रदेश में अनेक दर्शनीय स्थल भी है, पर्यटक स्थल भी है, जो कि देखने लायक है।
उस पर्यटक स्थल में मैसूर स्थित महाराजा पैलेस महाराजा पैलेस आपको राज मंदिर पैलेस, महाराजा पैलेस को देखिएगा। कुरु, कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान वहीं है। जोग प्रपात, मुरुदेश्वर सागर तटे स्थित मुरुदेश्वर शिव मंदिर, भगवान शिव का मंदिर भी वहीं है, जिसको कहा गया मुरुदेश्वर शिव मंदिर। श्रृंगेरी भी स्थित जो है शारदम्बा मंदिर, शारदा मंदिर, शारदाम्बा, शारदा और अम्बा का मंदिर कहाँ है? बंगलोर में है। आप कर्नाटक जो जाइएगा श्रृंगेरी तो आपको शारदाम्बा मंदिर मिलेंगे। इसलिए आप लोग वहाँ की प्रकृति छटा, दर्शनीय स्थल, वहाँ के औद्योगिक औद्योगिक विकास के बारे में आपको सही सही जानकारी आपको दिए। आप जोग प्रपात के बारे में भी सुने कि और महाराजा पैलेस कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान के बारे में सुने, मुरुदेश्वर सागर तटे जोग प्रपात है, ये सब आप लोग को हम सुना दिए। अब आप श्रवण बेलगोला के बारे में जानकारी प्राप्त कीजिए। श्रवण बेलगोला इति जैन धर्मस्य ऐतिहासिक स्मारकः अस्ति। बीजापुर गोल गुम्बदः विश्वास द्वितीये बृहद गुम्बदः अस्ति मित्रः। एतत् सर्व दृष्ट्वा अहम् आनन्दम् अनुभवामि। कर्नाटक प्रदेश अस्माकं देशस्य गौरवः अस्ति। शेषं सर्व मिलित्वा कथमिष्यामि मात्रे मम प्रणामः कथनीये। अनुजाय भ्रात्रे भ्रम्यः च सुभाषी वारदा भवतः मित्रः अमरः। प्यारे बच्चों, जिस प्रकार से हम लोग भा, हम जो है, मैं जो हूँ, भाव में इस संस्कृत पाठ को पढ़ रहा हूँ, उसी प्रकार से आप लोग भी संस्कृत का पाठ को भाव में पढ़िए। जब भाव में पढ़िएगा तो किताब पढ़ने के लिए एकदम लालसा आपको बढ़ जाएगी, बहुत मज़ा आएगा, बहुत मन लगेगा पढ़ने में। तब श्रवण बेलगोला आप नाम सुनेंगे, वहाँ जैन धर्म का ऐतिहासिक स्मारक स्थल है। बीजापुर गोल गुम्बद विश्व का द्वितीय स्थान, दूसरा स्थान जो है विश्व का जो है बीजापुर गोल गुम्बद का नाम सुने होंगे।
विश्व का द्वितीय, दूसरा जो है बृहद गुंबद का नाम सुने होंगे। ये सब कहाँ है? ये सब आपको कर्नाटक राज्य में है। वहाँ की उपलब्धि के बारे में आपको बता रहे हैं। वह मित्र जो है प्रणव अपने मित्र को बता रहा है सारी सारी बात। एतत् सर्व दृष्ट्वा अहम आनंदम अनुभवामि। तो वह कह रहा है प्रणव अपने मित्र से कि मैं उसे देखकर काफ़ी आनंदित हूँ, काफ़ी आनंद का अनुभव कर रहा हूँ। कर्नाटक प्रदेश जो है हमारे देश का गौरव है, धरोहर है, श्रेष्ठ है। और से और सब कहता है, बच्चा कह रहा है कि और ज़्यादा जब आप मिलिएगा आगे तो फिर सारी बात हम जो है वर्णन करूँगा। आप जब बात आप मिलिएगा तब हम आपसे बातचीत करूँगा। शेष इतना ही सुनिए। और मातृ शेष मैं मम प्रणामा कथनीय, मेरी माता, मेरे माँ को जो है प्रणाम कह दीजिएगा, मेरी माँ को प्रणाम कहिएगा। अनुजाय मेरे छोटे भाई और बहन को, भगनी मने बहन, भ्राता माना भाई, अनुज मने छोटा भाई, और मम मने मत मेरा, है ना, ये सबसे मातृ मने माता, माता को प्रणाम कहिएगा, माँ जी को प्रणाम कह दीजिएगा। मेरे छोटे भाई बहन सभी को शुभ आशीर्वाद कह दीजिएगा। भवतः मित्रा, आपका मित्र अमर, अमर जो है यह पत्र लिखा है, किसके पास लिखा है? प्रणव के पास, प्रणव के पास यह पत्र भेज रहा है, प्रणव के पास यह पत्र भेज रहा है लिख करके। इस प्रकार से बच्चों ये आप लोग को पढ़ाई हो गई। इसमें आप लोग कर्नाटक प्रदेश की सही जारी जानकारी आपको दे दिया गया है। कर्नाटक प्रदेश के बारे में आप इसको बना करके एक निबंध लिख करके आपको लाना है। इसका यह एक प्रकार का होमवर्क हो गया है। अब तो आप लोगों को गीता पाठ के शुभ अवसर पर आपको बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। गीता पाठ को भी आप लिखिए, याद कीजिए, और फिर क्लास जब चलेगी तो फिर सभी बच्चे को हम मैं बुला बुला करके बारी बारी से सबको माइक पर आना पड़ेगा, आपको बोलना पड़ेगा, आप याद करते जाइए। यह गीता पाठ साधारण चीज़ नहीं है, उसको मनन और पवित्र भाव से पढ़िए और इसको इस शब्दार्थ जो, जो लिखाया गया है कर्नाटक प्रदेश के बारे में सब याद कर लीजिए।